हेलो एवरीवन, सो आरबीआई ने रिसेंटली एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया है, दैट इज जो 2000 rupees के नोट हैं वो विड्रॉ किए जाएँगे फ्रॉम सर्कुलेशन। अब जब हम ये न्यूज सुनते हैं तो हमारे माइंड में वेरियस क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि इसका मतलब क्या है, क्या ये demonetisation 2.0 है, क्या ये वापस वैसा ही केओस क्रिएट करने वाला है जैसा 2016 में जब demonetisation हुआ था उस टाइम पर किया गया था। हम ये जो 2000 rupees के नोट हैं इन्हें कैसे एक्सचेंज कर सकते हैं, कब तक एक्सचेंज कर सकते हैं, क्या ये अब हम बिल्कुल भी यूज नहीं कर सकते? तो ऐसे ही वेरियस क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों के माइंड में आए होंगे जब आप लोगों ने ये पर्टिकुलर न्यूज सुनी होगी। तो इस पर्टिकुलर वीडियो के थ्रू हम लोग इन वेरियस क्वेश्चंस के जो है आंसर्स को जानेंगे एंड समझेंगे कि आरबीआई ने आखिर ऐसा किया क्यों। ऑल राइट, तो चलिए सबसे पहले जो है वील सी कि why are rupees 2000 bank notes withdrawn from circulation. सबसे पहले तो अगर देखा जाए तो ये जो 2000 rupees के नोट हैं ये बहुत टाइम से नहीं चलते आ रहे हैं हमारी जो इकोनॉमी है उसमें। आफ्टर demonetisation जो कि 2016 में हुआ था, जिसमें 500 एंड 1000 के नोट्स को जो है डीमोनेटाइज किया गया था, उस टाइम पर 2000 रुपी के नोट को जो है सर्कुलेशन में लाया गया था। क्यों लाया गया था? तो वो जो जनरल पब्लिक है उसकी जो करेंसी रिक्वायरमेंट है उसे फुलफिल करने के लिए सिर्फ और सिर्फ इसलिए लाया गया था ताकि हम लोगों के पास में जो है इनफ कैश इन हैंड हो सके। अब आफ्टर 2017 अगर हम लोग देखें तो जो ये, अम, बैंक नोट्स हैं ऑफ रुपीज 2000, इनका जो इशूइंग है वो बहुत ही कम हो गया है। If we will see तो आरबीआई ने जो है स्क्रैप कर दी थी प्रिंटिंग ऑफ 2000 rupees note 2018-19 में। सबसे ज्यादा जब इशू किए गए थे वो थे आपके मार्च 2017 के पहले, दैट इज 89% ऑफ जो है 2000 rupees note to मार्च 2017 के पहले ही इशू हो चुके थे। नाउ अकॉर्डिंग टू आरबीआई की जो clean note policy है, एवरी 4 टू 5 इयर्स आरबीआई जो अपने पुराने नोट सर्कुलेशन में चलते हैं उन्हें विड्रॉ करती है, न्यू नोट्स को लेकर आती है। Now what is this clean note policy? तो बेसिकली इसके अंदर आरबीआई का मोटिव ये रहता है कि जो पुराने नोट्स हो चुके हैं, जिनमें फीचर्स कम है, जिनमें सिक्योरिटी कम है, उन्हें विड्रॉ किया जाए फ्रॉम द इकोनॉमी एंड जो न्यू नोट्स हैं ऑफ द सेम डिनोमिनेशन उन्हें क्या किया जाए, उन्हें जो है सर्कुलेट किया जाए इन द इकोनॉमी, जिसमें कि ज्यादा अच्छे फीचर्स रहेंगे एंड ज्यादा जो है सिक्योरिटी रहेगी। तो आफ्टर 2017 वैसे भी जो है आपके 2000 rupees के नोट्स बहुत ही कम इशू हुए थे। सो, इनका जो है वैसे भी टाइम आ चुका था, 4 टू 5 इयर्स हो चुके थे, उनका जो लाइफ स्पैन है वो ऑलमोस्ट खत्म होने पर आ चुका था कि अब जो है इन्हें विड्रॉ किया जाएगा एंड न्यू नोट्स को जो है लेकर आया जाएगा। लेकिन हम लोगों ने ये देखा कि आरबीआई ने विड्रॉ तो किए 2000 rupees के नोट, लेकिन इसके अगेंस्ट कोई न्यू करेंसी लॉन्च नहीं की है।
अगर हम लोग बात करें तो अभी एट प्रेजेंट अगर मार्च 2023 की बात की जाए तो ये जो 2000 rupees के नोट हैं ये सिर्फ और सिर्फ 10.8% कंस्टिट्यूट करते हैं of the whole currency which is in circulation. तो इससे हमें ये समझ में आता है कि जो जनरल पब्लिक की डिपेंडेंसी है ऑन रुपीज 2000 नोट वो बहुत ही कम है। हम लोग अपनी डेली के जो ट्रांजैक्शन है उसमें इस पर्टिकुलर नोट का बहुत कम यूसेज करते हैं। उसका रीजन सिंपल सा है कि नोट का अमाउंट बहुत बड़ा है और इसके अगेंस्ट एक्सचेंज मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए हम लोग जो छोटे डिनोमिनेशन के नोट्स हैं उन पर ज्यादा रिलाई करते हैं। अगर देखा जाए तो ये जो 2000 rupees के नोट हैं ये आज की डेट में अगर सबसे ज्यादा कहीं पर यूज हो रहे हैं तो वो in the form of black money होते हैं। तो आरबीआई ने ये जो वेरियस चीजें हैं इनको ध्यान में रखते हुए ये जो 2000 rupees के बैंक नोट है इन्हें विड्रॉ करने का जो है डिसीजन लिया है। तो यहाँ पर उनकी जो पॉलिसीज थी that was जो clean note policy है उसे प्रमोट करना, प्लस जो ब्लैक मनी है उसे रोकना एंड जो ब्लैक मनी के होल्डर्स हैं उन्हें भी पकड़ना, ठीक है। सो दिस वाज ऑल कि वाई जो है 2000 बैंक नोट्स को, आ, जो है आरबीआई ने विड्रॉ किया है। नाउ अब जो है क्वेश्चन ये आता है कि जो हमारे पास में नोट्स हैं उन्हें कैसे एक्सचेंज किया जाए। तो देखो बहुत ही सिंपल चीज है, 2016 में जो केओस हुआ था वैसा अब नहीं होगा। रीजन बीइंग कि हमारे पास में काफी जो है टाइम लिमिट है, आरबीआई ने एक अच्छा खासा जो है टाइम लिमिट प्रोवाइड किया है। ऑल्सो ये जो नोट्स हैं ये लीगल टेंडर है। लीगल टेंडर का मतलब होता है कि ये जो है, ये जो नोट्स हैं इसे बैकिंग मिली है by the central government and the RBI, and आज भी जो है हम इन्हें ट्रांजैक्शन करने के लिए यूज कर सकते हैं। नो वन जो है इसे मना करेगा एक्सेप्ट करने से। तो ये अभी भी लीगल टेंडर है, अगर हम लोग चाहें तो अभी भी जो है इसे मार्केट में यूज कर सकते हैं वेरियस गुड्स एंड सर्विसेज को कंज्यूम करने के लिए। इसके अपार्ट ये एक्सचेंज कैसे होंगे, तो आरबीआई ने टाइम लिमिट दी है हमें फ्रॉम मई 23, इसी जो है आपके 2023 ईयर में ही जो मई 23 है तब से स्टार्ट होगा और ये चलेगा टिल सितंबर 30। तो we have this time period, इसके बीच में हम लोग जो है हमारे इन बैंक नोट्स को क्या कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं। एक्सचेंज कहां पर होंगे, तो या तो आप जो रीजनल बैंक्स हैं ऑफ आरबीआई वहां पर हम जो है इन्हें एक्सचेंज कर सकते हैं, या फिर बहुत ही सिंपल हमारी जो रिस्पेक्टिव बैंक्स हैं जिसमें हमारे बैंक अकाउंट खुले हुए हैं हम वहां से इन्हें एक्सचेंज कर सकते हैं।
देन यहाँ पर जो एक्सचेंज है, क्या उस पर कोई लिमिट है? तो यस, वहां पर लिमिट है। हम मैक्सिमम एट अ टाइम 20,000 रुपीस या 20,000 अमाउंट को ही एक्सचेंज कर सकते हैं। दैट मींस अगर आप लोगों के पास में 2,000 के मान लीजिए 20 नोट्स रखे हैं तो आप एट अ टाइम सिर्फ और सिर्फ 10 नोट्स लेकर जा सकते हो, which is equal to rupees 20,000। लेकिन यहाँ पर एक और चीज है कि अगर आपको जो है वापस कैश चाहिए तो आप सिर्फ 20,000 ले जा सकते हो, लेकिन इफ यू वांट कि आपके पास में 20 नोट्स है 2000 के, आप सारे डिपॉजिट कर दो आपकी बैंक अकाउंट में, आप कैश विड्रॉ मत करो। ये चीज पॉसिबल है कि you can like directly deposit, आपके अकाउंट में आ जाएगा, लेकिन आप उस पर जो है एट अ टाइम जो है कैश विड्रॉ नहीं कर पाओगे। तो अगर आपको जो है 2000 के बदले में कोई छोटा डिनोमिनेशन चाहिए तो आप मैक्सिमम लिमिट कितनी रहेगी आप लोगों के पास में 20,000 की, और अगर आप आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर रहे हो तो आप इससे ज्यादा भी डिपॉजिट कर सकते हो। So rupees 2000 note can be used for transactions and other payments. That means जो है ये अभी भी क्या है, अभी भी हमारा लीगल टेंडर मनी है। ऑल राइट, सितंबर 30 तक का जो है हमारे पास में टाइम लिमिट है, तो आराम से हम जो है इसे क्या कर सकते हैं, हम आराम से जो है इसे एक्सचेंज कर सकते हैं। ऑल राइट, देन उसके बाद में जो एक बड़ा क्वेश्चन आता है जिसको आरबीआई ने बोला है कि हाँ जो 2000 रुपीस विड्रॉ करेंगे उससे ब्लैक मनी जो है वो कम होगा, तो क्या सही में it will help to curb black money, क्या एक्चुअल में ऐसा होने वाला है? तो अगर हम लोग एक्सपर्ट्स की सुने तो उनका बोलना है यस, ये जो है आपकी ब्लैक मनी को जो है कर्ब करने में हेल्प करेगा। अब ऐसा क्यों? क्योंकि अगर हम लोग देखें तो जनरल जो हमारे डे टू डे ट्रांजेक्शन्स हैं उसमें हम लोग 2000 रुपीस को बहुत ही कम यूज करते हैं। तो 2000 रुपीस के नोट्स को यूज कौन करता है या इसे जो है इसकी जो है, इसे यूज किस पर्टिकुलर पर्पस के लिए किया जाता है? तो दिस इज मेनली जो है ब्लैक मनी के पर्पस से किया जाता है। जो लोग जो कि इन सारी चीजों में डील करते हैं वो इस बिग अमाउंट का जो नोट है उसे होल्ड कर कर रखते हैं, उसे अपने पास में जो है रख कर रखते हैं। तो ये जो है ये ब्लैक मनी को कर्ब करने में बिल्कुल हेल्प करने वाला है। अब फॉर एन एग्जाम्पल हम लोग बैंक में जाएं और हमने 20,000 रुपीस का अमाउंट लेकर गए हैं, उसे एक्सचेंज करना है, तो हमारे ऊपर कोई भी काइंड ऑफ इन्वेस्टिगेशन नहीं होने वाला है। लेकिन फॉर द पर्सन जो कि बहुत ज्यादा जो है बिग अमाउंट को एक्सचेंज करेगा, वहां पर जो है सभी लोगों की जो है क्या जाएगी, जो नजर है वो जाने वाली है एंड वहां पर जो है इन्वेस्टिगेशन हो सकता है। तो ये क्लियरली जो है क्या लेकर आएगा, जो ब्लैक मनी है मार्केट में उसे विड्रॉ करेगा। So yes, it will help to curb black money.
देन अगेन इसके बाद में जो एक और बहुत ही बड़ा क्वेश्चन आता है हम लोगों के सामने कि इसका इम्पैक्ट इकोनॉमी पर क्या होने वाला है, क्या चीजों के प्राइसेस में बहुत ज्यादा चेंजेस होंगे, क्या स्टॉक मार्केट क्रैश हो जाएगा, तो जो वेरियस ये जो पर्टिकुलर डिसीजन है इसकी वजह से इकोनॉमी पर क्या इफेक्ट होगा। तो अगर देखा जाए तो कोई खास इफेक्ट नहीं होने वाला है, कोई खास जो है इंपैक्ट नहीं होने वाला है। रीजन बीइंग कि हम लोगों ने अभी अभी देखा कि एज ऑफ मार्च 2023 अगर देखा जाए तो ये जो हमारे 2000 rupees के नोट हैं ये टोटल करेंसी के सिर्फ और सिर्फ 10.8% जो है, अ, अमाउंट को रखते हैं, ठीक है, इतना ही जो है सर्कुलेशन में है। तो अगर देखा जाए तो बहुत ही कम जो है आप लोग डेली में सर, जो है यूज करते हुए इस पर्टिकुलर नोट को। ऑल्सो जो हमारे पास में टाइम लिमिट दिया गया है वो भी हमारे पास में काफी अच्छा है। ऑलराइट, सितंबर 30 तक जो है हम लोग इसे एक्सचेंज कर सकते हैं, तो दैट मींस कि बहुत ज्यादा जो है केओस क्रिएट नहीं होगा। एंड ऑल्सो जो है जो वेरियस एनालिसिस है उससे ये समझ में आया है कि जनरल पब्लिक इस 2000 रुपी के नोट को कम यूज करती है, तो in short we can say कि जो जनरल पब्लिक है उसे बहुत ज्यादा परेशानी नहीं होगी। हम लोग आराम से जो है धीरे धीरे कर कर क्या कर सकते हैं, इस 2000 rupees के नोट को एक्सचेंज कर सकते हैं। तो फ्रॉम मई 23 एकदम से जो है हमें इतना ज्यादा पैनिक होने की जरूरत नहीं है कि जल्दी से जल्दी हमें जो है इस पर्टिकुलर नोट को एक्सचेंज करवाना है, क्योंकि हम ये चीजें आराम से भी कर सकते हैं because we have a like perfect time limit for this. तो इसका जो इम्पैक्ट ऑन इकोनॉमी है वो कुछ ग्रेट इम्पैक्ट नहीं होगा, जो नॉर्मल फंक्शनिंग चल रही है वो चलते रहेगी, इसकी वजह से बहुत ज्यादा पैनिक वाली जो सिचुएशंस है वो क्रिएट नहीं होगी। नाउ एक क्वेश्चन ये भी आता है कि आरबीआई ने जो ये एक्सचेंज की विंडो रखी है ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई से क्यों स्टार्ट की, अभी से इमीडिएटली क्यों नहीं की? तो सिंपल सा रीजन है कि इतने टाइम में ये जो 2-3 डेज का टाइम पीरियड है इसमें वेरियस जो बैंक्स हैं वो भी क्या करेंगी, अपने आप को प्रिपेयर करेंगी एंड वो भी जो है इस चीज के लिए रेडी हो जाएँगी कि अब जो है उन्हें इस, ये जो नोट है उसे एक्सचेंज करना है, तो प्रॉपर उनके पास में भी कैश रिजर्व को मेंटेन करना जरूरी है। So in this 2-3 days banks जो है वो अपने एंड से सारी प्रिपरेशन को कंप्लीट करके रखेगी ताकि जब जनरल पब्लिक जाए तो उन्हें कोई भी काइंड ऑफ पैनिक ना हो। तो आई होप सो कि ये जो 2000 rupees जो कि विड्रॉ किए जा रहे हैं फ्रॉम सर्कुलेशन, इससे रिलेटेड जो वेरियस क्वेश्चंस थे आप लोगों के माइंड में वो क्लियर आउट हो गए हैं। एंड आई होप सो कि अगर कोई भी काइंड ऑफ पैनिक वाली सिचुएशन थी फ्रॉम योर साइड तो वो अब आपकी जो है एज आउट हो चुकी होगी। तो बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना है, बिल्कुल भी हमें ये नहीं सोचना है कि कैसे होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा। बस गो विद द फ्लो, जो भी प्रोसेस हो रही है उसके हिसाब से हम चलते जाएँ, सारी चीजें जो है वो हो जाएँगी। एंड इस बार जो है 2016 में जो पर्टिकुलर सिचुएशंस हुई थी, जो कंडीशंस अराइज हुई थी, वो नहीं होने वाली है।
And also this is not demonetisation 2.0, बल्कि ये एक आरबीआई की clean note policy का ही स्टेप है। आई होप सो ये सारी चीजें आप लोगों को क्लियर होगी एंड ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहा होगा। Thank you.